नमस्कार, मेरा नाम शुचिता राजपूत है और आज हम मनोविज्ञान विषय की कक्षा 12 के अध्याय 8 मनोविज्ञान और जीवन के भाग दो पर मनन करेंगे। बीते भाग में हमने मानव व्यवहार व पर्यावरण के परस्पर संबंध और प्रभावों को समझा। इस भाग में हम पर्यावरण उन्मुख व्यवहार, हिंसा व निर्धनता के कारण और निराकरण, स्वास्थ्य के मनोसामाजिक कारकों पर चर्चा करेंगे। पर्यावरण उन्मुख व्यवहार। प्राकृतिक पर्यावरण के साथ मानवीय खिलवाड़ कितने घातक हो सकते हैं, इससे तो हम सब भली भांति परिचित हैं। आवश्यक है कि हम न सिर्फ अपने पर्यावरण को संरक्षण देकर उसे उन्नत बनाने का प्रयास करें, बल्कि पर्यावरण जनित समस्याओं का निराकरण भी करें। ऐसे व्यवहारों को ही पर्यावरण उन्मुख व्यवहार कहते हैं। पर्यावरण अनुसंधान के क्षेत्र में मानवीय व्यवहार का नियंत्रण एक अत्यंत गहन विषय रहा है। इस संबंध में वर्जीनिया अभियांत्रिकी संस्थान के स्कॉट गैलर ने बहुत शोध अध्ययन किए हैं और इनमें से एक अध्ययन के आधार पर वो इस नतीजे पर पहुँचे कि निर्देश जितने विशिष्ट और स्पष्ट होते हैं, खुले में कचरा फेंकने की प्रवृत्ति उतनी ही कम हो सकती है। पर्यावरण शोध इंगित करते हैं कि ऐसे कर नियम अर्थात टैक्स लॉज जो ऊर्जा संरक्षण और पर्यावरण के प्रति सकारात्मक व्यवहार को पुरस्कृत करते हैं, हमेशा से समाज की सोच को बदलने में प्रभावकारी रहे हैं। पर्यावरण संरक्षण हेतु कुछ उपाय किए जा सकते हैं, जैसे कि वाहनों का ठीक-ठाक रखाव कर हम वायु प्रदूषण को नियंत्रित कर सकते हैं। अनावश्यक हॉर्न बजाने और तीव्र संगीत श्रवण से बचकर ध्वनि प्रदूषण को कम किया जा सकता है। कूड़े का उचित प्रबंधन किया जा सकता है, वृक्षारोपण किया जा सकता है और प्लास्टिक के उपयोग को प्रतिबंधित किया जा सकता है। साथ ही साथ जैविक रूप से नष्ट न होने वाले पैकिंग सामग्री पर भी नियंत्रण किया जाना चाहिए। निर्माण संबंधित नियमों को बनाया जाना चाहिए। आज जब समस्त विश्व पर्यावरण को लेकर चिंतित और सचेत प्रतीत होने लगा है, मनोविज्ञान के विद्यार्थी होने के नाते आप इसमें महत्वपूर्ण भूमिका कैसे निभा सकते हैं? इस मुद्दे पर चिंतन कीजिए। सोचिए कि व्यक्तियों की आदतों में बदलाव लाकर किस तरह से पर्यावरण उन्मुख कदम उठाए जा सकते हैं। चिंतन कीजिए कि किस तरह के संदेशों का लोगों पर ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा। मनोविज्ञान तथा सामाजिक सरोकार।
सामाजिक सरोकारों से तात्पर्य उन मुद्दों से है जो कि किसी समाज में मनुष्य के जीवन स्तर की गुणवत्ता को प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करते हैं। एक छोटा सा कार्य मैं आपको देना चाहती हूँ। सामाजिक चुनौतियों की एक सूची बनाइए और प्रयास कीजिएगा उनको उनकी गंभीरता के आधार पर लिखने की। मेरे हिसाब से वर्तमान समाज जिन समस्याओं से जूझ रहा है, उनमें निर्धनता, हिंसा, अपराध, भ्रष्टाचार, बेरोजगारी व सामाजिक और पारिवारिक कारकों का विघटन प्रमुख हैं। आशा है आप भी मेरी सूची से कुछ सहमति रखते होंगे। अब हम दो प्रमुख सामाजिक समस्याओं, निर्धनता व आक्रामकता और हिंसा पर चर्चा करेंगे। साथ ही इनके कारणों और प्रभावों का मनोवैज्ञानिक ढंग से आकलन करने का प्रयास करेंगे। निर्धनता। अर्थशास्त्र की भाषा में निर्धनता को हम वित्त तथा मूलभूत आवश्यकताओं के अभाव के रूप में ही परिभाषित करते हैं, परंतु समाज मनोवैज्ञानिक निर्धनता को सामाजिक और मनोवैज्ञानिक स्तर पर भेदभाव की भावना को जन्म देने वाले कारक के रूप में भी देखते हैं। यह अनुभूति कि मैं उन सभी साधनों से वंचित हूँ जो दूसरों को सुलभता से प्राप्त हैं, निर्धन व्यक्ति के अंदर न केवल हीन भावना भर देते हैं बल्कि उसको अंतर्मुखी भी बनाते हैं। साथ ही उसकी अभिप्रेरणा, आत्मसम्मान को कम कर देते हैं। निर्धनता मनुष्य के शारीरिक, सामाजिक, मनोवैज्ञानिक और आध्यात्मिक विकास को बुरी तरह से प्रभावित करती है। निर्धनता के मनोवैज्ञानिक कारण। निर्धनता के अनेकानेक सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक व भौगोलिक कारण तो हो सकते हैं, परंतु यहाँ हम एक ऐसे मनोवैज्ञानिक कारण की चर्चा करेंगे जिसे निर्धनता की संस्कृति के नाम से भी जाना जाता है। जैसा कि मैंने कुछ देर पहले भी बोला था, नैराश्य व अपने साथ हुए अन्याय की भावना से भरे हुए किसी भी निर्धन मनुष्य में उपलब्धि अभिप्रेरणा का कम हो जाना एक ऐसे विश्वास और विचारधारा को जन्म देता है जिसमें वह निर्धनता को एक सामाजिक व्यवस्था मानकर स्वीकार कर लेता है और अपने तथा अपनी आने वाली पीढ़ियों के उत्थान की आशा और प्रयत्न छोड़ देता है। परंतु कृपा करके आप इसके लिए मात्र निर्धन मनुष्य को कदापि दोषी न समझें, क्योंकि निर्धनता एक चक्र के समान कार्य करती है। संसाधनों के अभाव में मनुष्य सबल और सक्षम नहीं बन पाता है, साथ ही अपनी उन योग्यताओं और कुशलताओं को नहीं निखार पाता है जिनसे वह एक अच्छा रोजगार और जीवन स्तर को सुधारने हेतु पर्याप्त अर्थ प्राप्ति में सफल हो सके।
एक ढंग का रोजगार ढूंढ पाने में असफल ये निर्धन मनुष्य अपने लिए कभी आवश्यक और मूलभूत संसाधन जुटा ही नहीं पाता है और अपने जीवन के अधिकांश महत्वपूर्ण वर्षों में दिन प्रतिदिन की समस्याओं से जूझता ही रह जाता है। यह चक्र निर्धनता को निरंतर बनाए रखता है और समाज के कुछ विशेष वर्गों में पीढ़ी दर पीढ़ी चली आ रही निम्न आर्थिक स्थिति का प्रमुख कारण बन जाता है। निर्धनता के निराकरण हेतु सुझाव। निर्धनता चक्र को तोड़ने के लिए निर्धन व्यक्तियों को आत्मनिर्भर बनने हेतु सहायता प्रदान करना। निर्धन मनुष्य में आत्मनिर्भरता, अधिकारों के प्रति जागरूकता व आत्मविश्वास भरने के लिए आवश्यक है कि उनके हाथों में ही उनके विकास का नियंत्रण दिया जाए और इस प्रयत्न में उनका वित्तीय, सामाजिक और मानसिक सहयोग किया जाना चाहिए। निर्धनता के निराकरण के लिए आवश्यक है कि सामाजिक न्याय के सिद्धांतों पर आधारित शिक्षा और रोजगार के अवसर उपलब्ध कराए जाएं। पोषण व स्वास्थ्य के भरपूर अवसर उपलब्ध कराए जाएं। नब्बे के दशक में हम अक्सर दूरदर्शन पर एक गाना सुनते आए हैं, पढ़ना लिखना सीखो ओ मेहनत करने वालों। किस प्रकार मीडिया और साहित्य का उपयोग करके निर्धन मनुष्य को साक्षरता के लिए प्रेरित किया जाए, यह गाना और यह विज्ञापन उसका बहुत सुंदर उदाहरण है। हालांकि कार्य कठिन है, पूरी निष्ठा के साथ भी अगर इन उपायों पर अमल किया जाए तब भी वैश्विक निर्धनता की समस्या को दूर करने में एक बड़ा लंबा समय लगेगा। इस पर मनन करते रहें और निर्धनता को मनोवैज्ञानिक की दृष्टि से समझने का प्रयत्न अवश्य करें। अब हम चलते हैं हमारी अगली प्रमुख सामाजिक समस्या की ओर, जो है आक्रामकता व हिंसा। हम में से शायद ही कोई दिनों दिन बढ़ती हिंसा, पारस्परिक कटुता व असहिष्णुता की भावना से अछूता है। हत्या, बलात्कार, सांप्रदायिक दंगे, आतंकवादी हमले, घरेलू हिंसा, कार्यस्थल पर उत्पीड़न के अतिरिक्त आप किस हिंसक व्यवहार से परिचित हैं? रैगिंग, बुलिंग, ऑनलाइन ट्रोलिंग, इन सब के विषय में आप क्या सोचते हैं? आक्रामकता मुख्यतः दो प्रकार की होती है, नैमित्तिक आक्रामकता और शत्रुतापूर्ण आक्रामकता। आइए संक्षेप में थोड़ी-थोड़ी चर्चा इन पर करते हैं। नैमित्तिक आक्रामकता का उद्देश्य कभी भी दूसरे व्यक्ति को नुकसान पहुंचाना नहीं होता है, बल्कि इस आक्रामकता के द्वारा किसी उद्देश्य की प्राप्ति की जाती है, जैसे कि दहेज के लिए की जाने वाली घरेलू हिंसा।
या फिर अपने मित्रों के समूह में अच्छा, प्रभावशाली या फिर कूल दिखने के लिए की जाने वाली बुलिंग। दूसरी ओर शत्रुतापूर्ण आक्रामकता का मुख्य उद्देश्य ही दूसरे व्यक्ति को पीड़ा पहुंचाना होता है। प्रेम में पराजित हो जाने पर युवतियों के ऊपर किए जाने वाले एसिड हमले या फिर किसी का मनोबल तोड़ने के लिए और उसे नीचा दिखाने के लिए की जाने वाली ऑनलाइन ट्रोलिंग इस तरह की आक्रामकता के ही उदाहरण हैं। आक्रामकता के कुछ कारणों पर चर्चा करते हैं। पहला, सहज प्रवृत्ति। कुछ विद्वानों के द्वारा यह माना जाता है कि आक्रामकता एक मूलभूत सहज प्रवृत्ति है। यह भोजन, स्थान और संसाधनों के अधिक से अधिक उपयोग कर पाने में सहायक सिद्ध होती है। जीवन रक्षा हेतु भी आक्रामक सहज प्रवृत्ति हम सभी में विद्यमान हो सकती है। दूसरा, शरीर क्रियात्मक तंत्र। आक्रामकता परोक्ष रूप से शरीर क्रियात्मक तंत्र की गतिविधियों से भी हो सकती है। मानव मस्तिष्क का एक भाग एमिगडाला आक्रामकता के प्रत्यक्षण और उसकी प्रतिक्रिया का संचालन करता है। टेस्टोस्टेरोन नामक हार्मोन भी आक्रामकता के व्यवहार में महत्वपूर्ण भूमिका रखता है। इसी तरह के कई शोध दर्शाते हैं कि गर्म व चिपचिपे मौसम में भीड़ के इकट्ठे हो जाने पर उसके आक्रामक होने की संभावना बहुत अधिक होती है। बाल पोषण। बच्चों के लालन पालन का भी आक्रामक व्यवहार पर गहरा प्रभाव पड़ता है। कभी-कभी कुछ माता-पिता अनुशासन और कठोर नियंत्रण को बनाए रखने के लिए दंड का उपयोग करते हैं। इसके परिणाम स्वरूप कई बच्चे सामाजिक अधिगम के द्वारा ही माता-पिता के इस आक्रामक व्यवहार की नकल करना शुरू कर देते हैं और धीरे-धीरे यह आक्रामकता उनके व्यवहार का अभिन्न अंग बन जाती है। वहीं दूसरी ओर अबोध असहाय छोटे बच्चों में यह दंड एक रोष को जन्म दे देता है, जिसे वह तत्काल तो प्रदर्शित नहीं कर पाते, परंतु वयस्कावस्था में आक्रामकता के प्रदर्शन के द्वारा अपने उस दमित किए हुए क्रोध और रोष को निकालते हैं। कुंठा। कुंठा संवेग की वह स्थिति होती है जो तब उत्पन्न होती है जब आपको आपके वांछनीय लक्ष्य से वंचित कर दिया जाए। ऐसा लक्ष्य जिसकी प्राप्ति के लिए आप बहुत कड़ा परिश्रम कर रहे थे। सोचें कि आपके लिए एक लक्ष्य आपके बड़ों ने निर्धारित किया और जैसे ही आप उस लक्ष्य को प्राप्त करके किसी पुरस्कार को प्राप्त करने वाले थे, उस लक्ष्य की प्राप्ति में अचानक बाधा आ गई या फिर किसी कारणवश आप असफल हो गए। ऐसे समय में आपको कितनी कुंठा और क्रोध होती है, है ना?
सर्वप्रथम इस सिद्धांत का प्रतिपादन जॉन डोलार्ड ने अपने साथियों के साथ मिलकर किया था और इसे कुंठा आक्रामकता सिद्धांत के नाम से जाना जाता है। इस सिद्धांत के अनुसार वे लोग जो किसी लक्ष्योन्मुखी व्यवहार में लीन होते हैं, अन्य लोगों की अपेक्षा अधिक आक्रामक होते हैं, क्योंकि लक्ष्य प्राप्ति में उत्पन्न कोई भी बाधा कुंठा उत्पन्न करती है और कुंठित व्यक्ति क्रोधित होकर आक्रामक हो जाता है। अत्यंत चौंकाने वाली बात यह है कि आक्रामकता अक्सर उनके प्रति अधिक प्रदर्शित की जाती है जो हिंसा का प्रतिकार करने में अक्षम हो या आक्रामक व्यक्ति की तुलना में दुर्बल हो। इस तथ्य को विस्थापन कहा जाता है। सोचिए, आप अपने ऑनलाइन गेम में जीतने के लक्ष्य से थोड़ा सा दूर बचे हैं और अचानक आपकी माताजी मोबाइल लेकर आपको पढ़ने के लिए कमरे में भेज दें। ऐसी स्थिति में क्या कभी आपने कमरे के दरवाजे को जोर से बंद किया है? यदि हाँ, तो आप इस सिद्धांत को भली-भांति समझ सकते हैं। परंतु यदि उस समय आपने ऐसा नहीं किया है तो फिर आप प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक बर्कोविट्ज की उस बात का समर्थन कर रहे हैं जिसमें उन्होंने कहा है कि कुंठा हमेशा आक्रामकता को जन्म नहीं देती है, परंतु हाँ, कुंठित व्यक्ति में आक्रमण के लिए एक तत्परता अवश्य उत्पन्न कर देती है। अब प्रश्न उठता है कि फिर वह कौन से कारक हैं अथवा कौन सी स्थितियाँ हैं जब कुंठित व्यक्ति आक्रामक व्यवहार अवश्य करता है, अर्थात आक्रामक व्यवहार के लिए कौन से कारक उद्दीपक का कार्य करते हैं? उत्तर है अधिगम, आक्रामक मॉडल का प्रेक्षण, दूसरों द्वारा क्रोध उत्तेजक क्रियाएं, शस्त्रों की उपलब्धता, व्यक्तित्व और सांस्कृतिक कारक। अधिगम, आक्रामकता मात्र किसी मूल प्रवृत्ति की सहज अभिव्यक्ति नहीं है। मुख्यतः यह मनुष्य के अधिगम का ही परिणाम है जो वह अपनी सामाजिक परिस्थितियों का निरीक्षण करके प्राप्त करता है। हम आक्रामकता को कैसे सीखते हैं? मुख्यतः यह दो तरीकों से हो सकता है। पहला, नैमित्तिक अनुबंधन के सिद्धांत के अनुसार वह व्यवहार जिसके परिणाम सकारात्मक हों या जिससे किसी सकारात्मक प्रबलन की प्राप्ति होती हो, उस व्यवहार के बार-बार घटित होने की संभावना को बढ़ा देते हैं। उदाहरण के लिए, यदि एक बालक आइसक्रीम खाने की जिद को लेकर जमीन पर लेट जाए और जोर-जोर से रोना शुरू कर दे या अपने माता-पिता को मारने लगे और उसके इस व्यवहार से लज्जित होते हुए माता-पिता तुरंत उसे एक आइसक्रीम दिलवा दें, तो आपको क्या लगता है वह बच्चा क्या इस व्यवहार को दोबारा करेगा अथवा नहीं करेगा? सोचिए।
दूसरा तरीका है सामाजिक अधिगम का, जिसकी हमने पहले भी चर्चा की है। इसमें व्यक्ति दूसरे के हिंसक आक्रामक व्यवहार को देख करके खुद भी उसी तरह की आक्रामकता करना सीख लेते हैं। इसे मॉडलिंग या प्रतिरूपण भी कहा जाता है। एक आक्रामक मॉडल का प्रेक्षण। एल्बर्ट बंड्यूरा के अनुसार अवलोकनात्मक अधिगम के द्वारा आक्रामक व्यवहारों को सिखाया भी जा सकता है और उनको मिटाया भी जा सकता है। एल्बर्ट बंड्यूरा ने एक प्रसिद्ध शोध बोबो डॉल के माध्यम से यह सिद्ध किया कि वे बच्चे जिन्होंने एक आक्रामक वयस्क को बोबो डॉल के साथ आक्रामक व्यवहार करते हुए देखा था, उसी आक्रामकता की नकल करते हुए वे बोबो डॉल के साथ खेलने का प्रयास करने लगे। अगला कारक है दूसरों द्वारा क्रोध उत्तेजक क्रियाएँ। दूसरों के द्वारा अपमान, बेईमानी, धमकी या फिर शारीरिक आक्रमण जैसे व्यवहार से भी मनुष्य के अंदर आक्रामकता उत्पन्न होती है। शस्त्रों की उपलब्धता। शोध में यह पाया गया कि शस्त्रों की उपलब्धता आक्रामक व्यवहार को बढ़ा देने में एक महत्वपूर्ण कारण हो सकती है। व्यक्तित्व। कई व्यक्तित्व विशेषताएँ आक्रामक व्यवहार से जुड़ी हुई होती हैं, जैसे कि किसी व्यक्ति का गर्म मिजाज होना या फिर निम्न आत्मसम्मान वाले व्यक्ति भी आसानी से आक्रामकता का प्रदर्शन करते हैं। सांस्कृतिक कारक। यह देखा गया है कि कुछ संस्कृतियों में आक्रामकता की प्रशंसा कर उसे उचित माना जाता है, जबकि कुछ सांस्कृतिक समूह अधिक शांतिप्रिय होते हैं। आक्रामकता के शमन हेतु कुछ उपायों पर चर्चा करते हैं। अब हमारे मस्तिष्क में यह प्रश्न भी उठता है कि यदि आक्रामकता इन समस्त में से किसी कारण से या कारणों से हो सकती है, तो फिर इसके शमन के लिए क्या उपाय अपनाए जा सकते हैं? कुछ उपाय जो शोध आधारित हैं इस प्रकार हैं। सबसे पहला, यदि आक्रामकता व हिंसक व्यवहार को देखकर बालक हिंसा करना सीख सकते हैं, तो अहिंसक व शांत वयस्क बच्चों को अहिंसा और शांतिपूर्ण तरीके से व्यवहार करने के लिए प्रेरित भी कर सकता है। माता-पिता, शिक्षकों और सभी परिचित वयस्कों को चाहिए कि बच्चों के समक्ष एक सकारात्मक आदर्श अर्थात रोल मॉडल की भांति व्यवहार करें। दूसरा उपाय है कि बच्चों व युवाओं को सामाजिक कौशलों का बेहतर प्रशिक्षण दिया जाए, जिससे वह दूसरों के साथ सामंजस्य बैठाना, कुंठा व पराजय का बेहतर तरीके से सामना करना और आक्रामकता को उकसाने वाले कारकों से निपटना सीख सकें। एक और उपाय यह भी हो सकता है कि दंड के स्वरूप व प्रावधान पर विचार किया जाए। सामाजिक न्याय तथा सामाजिक समानता को बढ़ावा देकर भी कुंठा के स्तर को कम करने का प्रयास किया जा सकता है।
शांति के प्रति एक सकारात्मक अभिवृत्ति के विकास की आवश्यकता है। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने अपने जीवन में अहिंसा को अपनाकर समूचे जगत को अहिंसा अपनाने के लिए प्रेरित किया। शांति स्थापना के प्रयत्न इस धरती को एक बेहतर स्थान बनाने में सहयोगी हो सकते हैं। आइए चलते हैं हमारे अगले शीर्षक की तरफ, स्वास्थ्य, जो कि इस अध्याय का अंतिम बिंदु है। स्वास्थ्य किसी रुग्णता की अनुपस्थिति मात्र नहीं होता, अपितु यह एक ऐसी परिस्थिति है जो व्यक्ति की शारीरिक, मानसिक व सामाजिक उन्नत अवस्था को परिलक्षित करती है। ध्यान रहे, आज हम यहाँ व्यक्ति के शारीरिक स्वास्थ्य के उन कारकों पर चर्चा करेंगे जो मनुष्य के स्वास्थ्य और रुग्णता दोनों को ही प्रभावित करते हैं। उन कारकों को संज्ञान, व्यवहार और सामाजिक सांस्कृतिक कारक में वर्गीकृत किया जा सकता है। संज्ञान, जो कि व्यक्ति के स्वयं के प्रति, दूसरों के प्रति और परिस्थितियों के प्रति विचार और विश्वास से संबंधित है। जो व्यक्ति परिस्थितियों अथवा दूसरों को दोष न देकर जो कुछ भी उसके साथ घटित हो रहा है उसे बदलने के लिए कटिबद्ध होकर कार्य करते हैं, वे अधिक स्वस्थ रहते हैं। किसी मनुष्य का यह विश्वास कि उसका जीवन, स्वास्थ्य और रुग्णता सब कुछ उसके ही नियंत्रण में है, उसे स्वास्थ्य के प्रति अधिक जागरूक और उत्तरदायी व्यवहार करने के लिए प्रेरित करते हैं। ऐसे लोग संतुलित और पोषक आहार लेने में, व्यायाम करने में, स्वास्थ्य को बढ़ाने वाले अन्य व्यवहारों में आगे रहते हैं। व्यवहार शोध ये इंगित करते हैं कि आक्रामक व क्रोधी लोगों की तुलना में आशावादी लोगों के बीमार होने की संभावना कम होती है। इसी प्रकार वह व्यक्ति जो तनाव अधिक लेते हैं और नकारात्मक चिंतन करते हैं, स्वास्थ्य के प्रति अधिक जोखिमपूर्ण व्यवहार भी करते हैं, जैसे कि मादक द्रव्यों का सेवन, धूम्रपान, असुरक्षित काम व्यवहार, पोषण व व्यायाम के प्रति उदासीनता। ऐसे व्यक्तियों को हृदय रोग, कैंसर, एचआईवी एड्स आदि होने की संभावना सामान्य से अधिक होती है। सामाजिक सांस्कृतिक कारण, इसके अंतर्गत लिंग, आयु, जाति व आर्थिक सामाजिक स्थिति सभी आ जाते हैं। हम अक्सर यह सुनते हैं कि वृद्धावस्था बीमारियों का घर होती है। इसके पीछे कुछ कारण भी हैं, जैसे कि अकेलापन, जीवन साथी की मृत्यु, सेवानिवृत्ति के पश्चात की रिक्तता या आर्थिक निर्भरता और कम पेंशन में गुजारा करना इत्यादि।
इसी प्रकार कुछ विशिष्ट तथा निर्धन वर्ग में शिक्षा व जागरूकता का अभाव, धन की कमी, उपयुक्त चिकित्सकीय सुविधाओं तक न पहुंच पाना स्वास्थ्य के प्रति उनके जोखिम को बढ़ा देता है। व्यवहार पर टेलीविज़न का समाघात। इन सभी कारणों पर चर्चा के साथ ही एक अन्य बहुत महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करना आवश्यक है। यह है हमारे जीवन में टेलीविज़न और मीडिया की भूमिका। टीवी, मोबाइल, इंटरनेट, मीडिया, वाकई ये सब एक क्रांति ही है, जिन्होंने समूचे विश्व को ज्ञान, प्रगति और विकास के अवसरों से लबालब भर दिया है। परंतु इन सकारात्मक प्रभावों के साथ ही कुछ नकारात्मकता भी देखने में आती है, जैसे कि आक्रामकता में वृद्धि, अकल्पनीय संसार में खोकर अपने सामाजिक दायरों को संकुचित कर लेने की प्रवृत्ति, ध्यान केंद्रण की क्षमता का ह्रास, सृजनात्मकता का अभाव, शारीरिक गतिविधियों व खेलकूद के स्थान पर मोबाइल गेम को प्राथमिकता दिया जाना और संचार क्रांति की उपभोक्तावादी सोच का शिकार बन जाना, ये सब अत्यंत ही गंभीर है और इनके दूरगामी घातक परिणाम होंगे। स्क्रीन टाइम व मोबाइल एडिक्शन खतरे की घंटी के समान हमारे समक्ष बजने आरंभ हो चुके हैं। सूचना के क्षेत्र में ये सभी साधन अच्छे सेवक परंतु बुरे स्वामी के समान ही व्यवहार करते हैं। इनके नियंत्रित, समुचित व सही उपयोग को समझाने के लिए पालक, शिक्षकों व मनोवैज्ञानिकों को निरंतर प्रयत्न करते रहने होंगे। तो इसी के साथ हमारे इस अध्याय का समापन होता है। इस भाग में हमने पर्यावरण उन्मुख व्यवहारों, हिंसा व निर्धनता के कारण व निराकरण और अंत में स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाले संज्ञानात्मक, व्यवहारात्मक और सामाजिक सांस्कृतिक कारकों का अध्ययन किया। धन्यवाद।